हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आज मैं ब्रेकफास्ट में हरे मूंग दाल का डोसा बनाने जा रही हूँ। इसे मैंने ओवरनाइट भिगो के रखा था। सुबह में इसे धोकर मिक्सी जार में डाल दिया और साथ में हरे मिर्च, लहसुन और धनिया पत्ता का डंठल और साथ में मैंने पनीर के कुछ क्यूब्स डाले हैं और थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे और यहाँ मैंने ग्राइंड कर भी लिया है। तो यहाँ देख सकते हैं आप ये कितना चिकना है, बहुत ही चिकना हुआ है। अब मैं इसे दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। ये बैटर बहुत ज़्यादा है, मैं पूरा का नहीं बनाऊँगी डोसा, बस आधा पेस्ट का बनाऊँगी और आधा का मैं पूड़ी बनाने वाली हूँ। तो आधा बैटर मैं, मैंने यहाँ निकाल लिया है। अब हम इसमें हम डेढ़ कप गेहूँ का आटा डाल देंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। इसमें लाल मिर्च नहीं यूज़ करेंगे क्योंकि हरा मिर्च मैंने पहले ही ग्राइंड कर दिया था मूंग दाल के साथ ही। ज़्यादा तीखा नहीं बनाती हूँ मैं क्योंकि मुझे रेयांश को भी खिलाना होता है। और यहाँ मैंने आटा को गूँथ लिया है। फिर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसे हम दूसरे डब्बे में करके रख देंगे। इसका हम शाम को पूड़ी बनाएँगे। तो और इसी फिर बाउल में हम अब डोसा का बैटर तैयार करेंगे। इसमें यहाँ इतना बचा हुआ है डोसा का बैटर, तो मैंने यहाँ पर उसी बाउल में निकाल लिया है। थोड़ा सा पानी डाल देंगे फिर से इसमें और अब हम इसमें एक कप चावल का आटा डालेंगे और एक कप गेहूँ का आटा। दोनों मैंने सेम सेम क्वांटिटी में लिया है, चावल और गेहूँ का आटा। और फिर मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और पानी डालकर हम इसका बैटर तैयार करेंगे। इसका बैटर हम थोड़ा थिक ही रखेंगे, ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। जैसा डोसा का बैटर रहता है सेम वैसे ही कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और इसके हम लम्स को हटाते हुए मिक्स कर लेंगे अच्छे से। बैटर में एक भी लम्स ना रहे तो हम इसे ढककर साइड कर देंगे एक से डेढ़ घंटे के लिए। और तवा पर मैंने बादाम को भून लिया है, ड्राई ड्राई रोस्ट किया है और इसका सारा छिलका हटा दिया और मिक्सी जार में डालकर इसका हम chutney बनाएंगे। तो यहाँ मैंने बादाम लिया, लहसुन मिर्चा लिया, तीन हरी मिर्च ली है, पाँच से छः लहसुन की क्लोव्स और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है। इसे हम ग्राइंड कर लेंगे और इसका chutney बनाएंगे। हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे chutney की कंसिस्टेंसी अच्छी करने के लिए और मैंने यहाँ मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे chutney में। तो यहाँ मैंने छोटा सा पैन रखा है, इसमें सरसों तेल डाला और थोड़ा सा एक चम्मच, छोटी चम्मच से सरसों, एक लाल मिर्च, थोड़ा सा हींग और आपके पास कड़ी पत्ता है तो कड़ी पत्ता भी आप डाल सकते हैं और इसमें हम तड़का लगा देंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारी badam ki chutney बनके तैयार है। तो यहाँ मैंने दूध को भी गर्म करने के लिए रख दिया है माइक्रोवेव में। अब हम दूसरे तरफ डोसा बनाएंगे डेढ़ घंटे के बाद। तो मैंने यहाँ पर बैटर को फिर से मिक्स कर लिया था और तवा को हाई फ्लेम पर गरम कर दिया और जब डोसा का बैटर डालना है तब हम लो कर देंगे। और जब ये पूरे अच्छे से ऊपर से सूख जाए तब हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे डोसा को ऊपर से और लो फ्लेम पर हम इसे क्रिस्पी करेंगे। और जब ये क्रिस्पी हो जाए तब हम निकाल देंगे दूसरे प्लेट में। तो यहाँ हमारा एक डोसा बनके तैयार है और दूसरा भी बना लेंगे। आप चाहे तो रोल भी इसे कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ दूसरा को रोल कर दिया है। तो यहाँ हमारा दूसरा डोसा भी बनके तैयार है। तो ये हमारा मूंग दाल का हेल्दी डोसा और badam ki chutney बनके तैयार है। फिर मिलेंगे नए रेसिपी के साथ। Bye bye, thank you.